हेलो दोस्तों आप सब का स्वागत हैं, उमीद है आप सब अच्छे होंगे दोस्तों आज मैं आपको चेहरी की सुन्दर्ता को बिगाडने वाले मस्वों से निजात पाने के कुछ उपायों के बारे में बात करूँगी यदि चेहरे पर मस्वा जादा बड़ा है तो घूड़े की पूँच का बाल मस्वा बानने से मस्वा अपने आप ही कट कर गिर जाता है अगर बत्ती के जलेवे हिस्से को मस्से पर लगाएं और लगाती तुरंथ हटा लें इस परियोग को 8-10 बार करने से मस्सा सूख कर जढ़ जाएगा ध्यार रहे कि अगर बत्ती सिर्फ मस्से पर ही लगानी है दिन में दो बार मस्सों की जड़ों में चूने का पेस्ट बना कर लगाएंगे तो मस्सा जढ़ कर खतम हो जाएगा अलसी के बीजों को पीस कर उसमें अलसी का तेल या शेहद मिलाकर मस्वों पर लगाएं 6-7 दिनों में इस उपाई के इस्तेमाल से मस्वा खतम हो जाएगा एस्परिन की एक गोली को पानी में पीस कर पेस्ट बना लें इस पेस्ट को मस्सों पर लगाएं इससे मस्सा कुछी दिनों में जढ़ जाएगा मस्सों पर नेल पोलिश लगाकर थोड़ी देर बाद साफ कर लें दिन में दोबर ऐसा करने से भी मस्सा खतम हो जाता है तो दोस्तों यदि आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही मेरी वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें एक नई जानकारी के साथ फिर मैं आपके पास आऊंगी तब तक हस्ते रिये मुस्कुराते रियो स्वस्त रिये धन्यवाद